नमस्कार दोस्तों, जैसे कि आपको पता है कि DCX Systems का आईपीओ कल यानी कि 31 अक्टूबर को ओपन होने जा रहा है। तो कल सुबह 10 बजे से आप इसमें बिड जो है लगा सकते हैं और इसकी जो बिड क्लोज होगी वो 2 नवंबर को क्लोज होगी। तो आपको यदि एप्लीकेशन डालना है तो इस आईपीओ में मैं आपको कुछ ऐसे 5-6 पॉइंट्स बताऊंगा जिनको कि फॉलो करके आप अपने IPO Allotment के चांसेस बढ़ा सकते हो। इन पॉइंट से अलग कुछ भी नहीं है आईपीओ में एप्लीकेशन डालने से बाहर, केवल और केवल यही पॉइंट्स आपको ध्यान में रखने हैं यदि आप अपना IPO Allotment जो है बढ़ाना चाहते हो, चांसेस बढ़ाना चाहते हो। पहले देखते हैं कि आईपीओ का जो है ग्रे मार्केट प्रीमियम कितना चल रहा है, उसके बाद मैं पॉइंट्स पर बात करूंगा, ठीक है। तो DCX Systems का आईपीओ देखिए 31 अक्टूबर यानी कल ओपन होगा और जिसका कट ऑफ प्राइस जो है वो है दो सौ सात रुपये, यानी कि एक सौ सत्तानवे से और दो सौ सात रुपये। तो हमें retail investors जो होते हैं, शेयर होल्डर्स, उनको लगाना होता है कट ऑफ प्राइस पर बिड एप्लीकेशन दो सौ सात रुपये प्रति शेयर के हिसाब से, ठीक है। अब देखिए इसका जो ग्रे मार्केट प्रीमियम है आज की रेट में अस्सी रुपये प्रति शेयर के हिसाब से चल रहा है और पहले कई दिनों में कितना रहा है देखिए, उनतीस अक्टूबर यानी कि उनतीस का है ये और जी सत्ताईस का ये रहा अस्सी रुपये प्रति शेयर के हिसाब से। तो बहत्तर शेयर का इसका लोट है, बहत्तर इंटू अस्सी सत्तावन सौ साठ रुपये आपके एक लोट पर बन जाएंगे। यानी कि यदि आप एप्लीकेशन डालते हो एक लोट के लिए एज ए retail investor तो आपको इस पर लिस्टिंग गेन होने वाला है सत्तावन सौ साठ रुपये का एज पर टू डेज, यानी कि जो आपका लेटेस्ट आज का जो ग्रे मार्केट प्रीमियम है ये बढ़ भी सकता है और घट भी सकता है। बढ़ने के चांसेस ज़्यादा हैं DCX Systems के आईपीओ के केस में, ठीक है। और लॉन्ग टर्म में भी ये आईपीओ जो है अच्छा ही माना जा रहा है, इसको अच्छा बताया जा रहा है। अब बात कर लेते हैं कि कैसे आप अपने IPO Allotment के चांसेस जो बढ़ा सकते हो और ये इससे बाहर कुछ भी नहीं है। आप यदि ये पॉइंट्स जो फॉलो करोगे टिप्स, तो आपको IPO Allotment होने के चांसेस जितने मैक्सिमम हो सकते हैं वो रहेंगे, ठीक है। यदि आप श्योर हो कि आपको एप्लीकेशन डालना ही है तो केवल और फर्स्ट डे पर डाल दो आप, यानी कि जैसे कि कल ओपन होगा कल ही डाल दो, जैसे जितना जल्दी डालोगे, यानी कि आपको फर्स्ट अर्ली फर्स्ट कम वाला जो है ना फेस वो यूज़ करना है। सबसे पहले एप्लीकेशन डालने की कोशिश करनी है यदि आपको डालना ही है। आप सोचोगे कि लास्ट टाइम तक मोमेंट तक वेट करोगे कि इसका कितना सब्सक्रिप्शन आता है, कितना ग्रे मार्केट प्रीमियम है, तब आपके चांसेस कम होंगे। दूसरा, आपको मल्टीपल एप्लीकेशंस यानी कि मल्टीपल अकाउंट से जो है ट्राई करना चाहिए। अब मल्टीपल अकाउंट ऐसा नहीं कि आपने अपने नाम से ही, अपने पैन कार्ड से ही अलग अलग ब्रोकरेज में डीमैट अकाउंट खोल रखा, अपने नाम से ही ज़्यादा एप्लीकेशन डाल देंगे, नहीं, ऐसा नहीं है। केवल एक पैन कार्ड से यानी कि एक बंदा किसी की एक नाम से एक ही डीमैट अकाउंट से एप्लीकेशन आप डाल सकते हैं, बाकी के जो एप्लीकेशन होंगे वो रिजेक्ट हो जाएंगे। तो मल्टीपल का मतलब हुआ एक फैमिली से, यानी कि यदि हस्बैंड वाइफ हैं तो दोनों के अकाउंट से अलग अलग अकाउंट से दो एप्लीकेशन हो गई। ऐसे यदि फैमिली में और मेंबर्स के डीमैट अकाउंट हैं तो उनके अकाउंट से आप डाल सकते हो, अपने नाम से केवल एक एप्लीकेशन डालनी है आपको, ठीक है। इसके बाद क्या है तीसरा नंबर, तीसरा नंबर है कि आपको जो इसका कट ऑफ प्राइस पर ही बिड लगानी है, मैंने आपको बताया जैसे कि पहले भी। नेक्स्ट है आपको जो लोट अप्लाई करना है वो एक लोट के लिए अप्लाई करना है। जैसे कि retail investors की कैटेगरी में मान लो पंद्रह हज़ार रुपये के आसपास का एक लोट आता है, तो केवल और केवल आपको एक लोट पर ही एप्लीकेशन डालना है। मल्टीपल लोट्स यदि आप डालोगे, यदि सब्सक्रिप्शन मान ली एक गुना से ज़्यादा आ गया, तो यहाँ पर केवल मिनिमम वालों को पहले लोट दिया जाएगा, अलॉटमेंट होगा। उसके बाद यदि आप एक डाल दो, दस डाल दो, बीस डाल दो, लेकिन आपको यदि अलॉटमेंट हुआ भी तो वो एक लोट का होगा। और यदि आपने एक ही लोट का एप्लीकेशन लगाया तो आपके अलॉटमेंट के चांसेस जो हैं बढ़ जाते हैं। इसीलिए केवल और केवल एक ही लोट का एप्लीकेशन डालना है। सारी इन्फॉर्मेशन आपको सही भरनी है, जो भी इन्फॉर्मेशन आपकी होगी वो गलत ना हो और पेमेंट आपका हो जाए, बैंक में ब्लॉक हो जाए, ये आपको इंश्योर करना पड़ेगा। तो ये कुछ स्टेप्स हैं जिनको फॉलो करके आप अपने अलॉटमेंट का चांसेस जो है आईपीओ में बढ़ा सकते हो। तो आप यदि इस DCX Systems के आईपीओ में अप्लाई करना चाहते हो तो मेरी तरफ से तो यही रिकमेंडेशन, थोड़ा सा एक पॉइंट्स जो सजेशन के हैं वो यही पॉइंट्स हैं कि आप डे वन पर अप्लाई कर दो और मल्टीपल अकाउंट से एप्लीकेशन डालो, कट ऑफ प्राइस पर एप्लीकेशन डालना है और एक लोट के लिए एप्लीकेशन डालिए, ठीक है। तो इन सब पॉइंट्स को फॉलो करके आपके चांसेस जो अलॉटमेंट के बढ़ सकते हैं और सत्तावन सौ साठ रुपये प्रति मतलब लोट के हिसाब से आपको प्रॉफिट होने की पूरी पूरी संभावना है DCX Systems के आईपीओ में। जानकारी अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।